नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं Abhisar Sharma. न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। भारतीय जनता पार्टी के सांसद खुलेआम राहुल गांधी को धमका रहे हैं कि Lok sabha की तुम्हारी सदस्यता को रद्द कर दिया जाएगा। राहुल गांधी से कहा गया था कि उन्होंने Lok sabha में Gautam Adani और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रिश्तों के बारे में जो बात कही थी उसको लेकर तमाम सबूत पेश करें। राहुल गांधी के मुताबिक वो तमाम सबूत पेश कर चुके हैं, मगर बकौल राहुल गांधी वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से नहीं डरते। वायनाड में दिए गए अपने अंग्रेजी के इस भाषण में राहुल गांधी ने स्पष्ट कर दिया कि चाहे भारतीय जनता पार्टी जितना भी दबाव बना ले, एक ऐसी व्यवस्था में जहाँ राज्यसभा के सभापति और Lok sabha के अध्यक्ष दोनों के आचरण पर विपक्ष लगातार सवाल उठा रहा है, ऐसे हालात में राहुल गांधी का कहना है कि वो प्रधानमंत्री से नहीं डरते। उनका भाषण मैं चाहूँगा आप सुने और फिर हम उसकी चर्चा करते हैं।
And all you had to do was look at my face when I was speaking and look at his face while he was speaking. Look at how many times he drank water, how his hand was shaking when he was drinking water, and you'll understand everything. He doesn't realize that the absolute last thing I'm scared of is Narendra Modi. It doesn't matter whether he's the Prime Minister of India, whether he has all the agencies, doesn't matter. Because the truth is not on his side. One day, he will be forced to face his truth.
यकीनन दोस्तों, अगर भारतीय जनता पार्टी से मुकाबला करना है तो विपक्ष के नेताओं को इसी तरह से सीधा लोहा लेना पड़ेगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से और खासकर BJP से। एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी जो साम दाम दंड भेद तमाम चीजों का इस्तेमाल करके, प्रचार तंत्र का इस्तेमाल करके किस तरह से बदनाम करने की कोशिश करती है विपक्ष को। राहुल गांधी का कहना था, आज इन्होंने मेरे भाषण को जो मैंने Lok sabha में दिया था 18 जगहों से हटा दिया गया है, मगर मैंने पूरी तमीज से अडानी के मुद्दे पर पूरे सबूत के साथ अपनी बात कही थी। उन्होंने मुझसे यह भी कहा कि सबूत पेश करो और मैं उन्हें सबूत पेश कर चुका हूँ बकौल राहुल गांधी। मगर मैं यह भी जानता हूँ कि सबूत पेश करने के बावजूद मेरे भाषण को नहीं दिखाया जाएगा। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
A few days ago, I gave a speech in Parliament about the relationship between our Prime Minister and Mr. Adani. It's important that you understand the nexus between the Prime Minister and Mr. Adani. And after I gave this speech, most of my speech was edited out and was not allowed to go on the record of Parliament. Apparently, saying the name Adani and Ambani together is to insult the Prime Minister of India. I was asked to show proof with regards to what I said, and I have written a letter to the speaker with every single point that they have removed and the supporting proof. But I don't expect that my words will be allowed to go on the record.
मगर सबसे बड़ी बात, और आपको याद होगा मैंने इस मुद्दे पर शो भी किया था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राहुल गांधी के दादा तक पर हमला बोल दिया। जी हाँ, उन्होंने यह तक कह दिया था कि गांधी परिवार नेहरू सरनेम क्यों नहीं लगाता है। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि राहुल गांधी के जो दादा थे यानी कि फिरोज गांधी, वो एक गांधी थे और उन्हीं फिरोज गांधी से उनके बेटे का नाम राजीव गांधी हुआ और राजीव गांधी के बेटे का नाम राहुल गांधी हुआ। और हमारे समाज में सब जानते हैं कि हमें जो सरनेम मिलता है वो हमें पिता की तरफ से मिलता है, अपनी मां की तरफ से नहीं मिलता। यह बहुत सामान्य सी बात थी दोस्तों। कायदे से इस मुद्दे को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सवाल किए जाने चाहिए थे। शालीनता की तमाम हदों को पार प्रधानमंत्री ने किया था। राहुल गांधी का कहना है कि प्रधानमंत्री ने तो मुझे गाली दी, मेरा अपमान किया, मगर उनके भाषण को नहीं हटाया गया। सुनिए क्या कहा राहुल ने।
The Prime Minister directly insults me. He says, why is your name Gandhi and not Nehru? But his words are not taken off the record. Maybe Mr. Modi doesn't understand this, but generally in India, our surname is the surname of our father. But it does not matter because the truth always comes out.
दोस्तों, मैं जानता हूं आप लोगों के जहन में सवाल होगा और आप लोगों ने प्रधानमंत्री के भाषण के उस अंश को सुना होगा जब उन्होंने सीधे राहुल गांधी के सरनेम पर हमला किया था। मैं चाहूंगा कि आप प्रधानमंत्री के भाषण के उस हिस्से को जरूर सुनें और फिर मैं उसके आगे चर्चा करता हूं।
मैं बहुत आश्चर्य होता है कि चलो भाई, हमसे कभी छूट जाता होगा नेहरू जी का नाम और छूट जाता होता होगा, हम ठीक भी कर लेंगे क्योंकि वो देश के पहले प्रधानमंत्री थे। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आता है कि उनकी पीढ़ी का कोई व्यक्ति नेहरू सरनेम रखने से डरता क्यों है?
प्रधानमंत्री ने जिस तरह से हमला बोला है दोस्तों राहुल गांधी के सरनेम को लेकर कि राहुल गांधी गांधी होकर नेहरू क्यों नहीं है, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, मुद्दा यह नहीं है कि वो उनके नाना दादा का अपमान कर रहे हैं, मुद्दा वो बिल्कुल नहीं है। मुद्दा यहाँ पर यह है कि क्या यह मुद्दा प्रासंगिक है, क्या यह मुद्दा रेलेवेंट है, इस मुद्दे को संसद में उठाए जाने की क्या जरूरत है? क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बुरी तरह से बौखला गए हैं? और क्या बौखलाहट की वजह यह है कि प्रधानमंत्री जब भी अपनी बात कहने को खड़े हुए थे तो इस तरह के नारे जो हैं लगाए गए थे, मोदी अडानी भाई भाई। किस तरह से वो नारे लगाए गए थे और क्या यही वजह है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बौखलाहट की? मैं चाहूँगा आप भी सुनिए।
Honourable Prime Minister.
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को यह बात गांठ बांधकर रख लेनी चाहिए। आप व्यवस्था का इस्तेमाल करें, आप रुतबे का इस्तेमाल करें, आप पैसे का इस्तेमाल करें, साम दाम दंड भेद एजेंसीज का इस्तेमाल करें, मगर जब आप ज्यादती करते हैं तो इतिहास गवाह है, उस ज्यादती की एक उम्र होती है, एक हद तक आप ज्यादती कर पाते हैं और फिर एक लक्ष्मण रेखा तय कर दी जाती है और उसके बाद उस लक्ष्मण रेखा को अगर आप पार करते हैं तो आप भस्म हो जाते हैं सांकेतिक तौर पर। तो कहने का अर्थ यह है कि उन्हें समझना पड़ेगा कि आप जब इस तरह से, जबकि राहुल गांधी ने अडानी पे जो भी बातें कही वो तमाम बातें सार्वजनिक तौर पर मौजूद हैं, ऐसा नहीं कि वो कुछ झूठ है। जब वो जीवी के ग्रुप पर रेड्स की बात करते हैं तो वो हकीकत है। जब वो अडानी के 609वें नंबर से दूसरे नंबर तक जाने की बात करते हैं तो वो एक हकीकत है। जब वो ये कहते हैं कि गौतम अडानी के भाई विनोद अडानी जो हैं उनकी विदेशी जमीन पर फर्जी शेल कंपनियाँ हैं, वो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में है, उसकी जाँच करवाइए ना। तो ये तमाम तथ्य हैं, इससे BJP भाग नहीं सकती। और सबसे बड़ी बात कि आप अडानी के मुद्दे पर इतनी रक्षात्मक मुद्रा में क्यों हैं? और आप जानते हैं सबसे अजीबोगरीब बात, Lok sabha के अध्यक्ष और राज्यसभा के सभापति के आचरण पर सवाल पैदा हो रहे हैं। मैं आपको एक बार फिर वो लम्हा दिखाना चाहता हूँ जब Congress के नेता Mallikarjun Kharge ने, उनके अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने मुद्दा उठाया था। कौन सा मुद्दा? मुद्दा उन्होंने ये उठाया था हिंडनबर्ग का। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़, जो इससे पहले पश्चिम बंगाल के विवादास्पद राज्यपाल थे और भाजपा की पृष्ठभूमि के भी हैं, उन्होंने किस तरह की प्रतिक्रिया दी। आप ये खुद फैसला कीजिए कि क्या वो निष्पक्ष हैं। देखिए वो पूरा लम्हा।
इसे कोई भी रिपोर्ट आ जाएगी और हम कुछ भी कर लेंगे।
नहीं नहीं नहीं, ना ना।
राहुल गांधी यही तो कह रहे हैं कि मैं तमाम सबूत पेश कर चुका हूं, मगर बावजूद उसके उनकी बात को नहीं सुना जाएगा। यही बात सुप्रिया श्रीनेत भी कह रही हैं। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि राहुल गांधी जो हैं वो तस्वीरें दिखा रहे थे संसद को, जिसमें गौतम अडानी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक ही विमान में बैठे हुए थे। अब यह तस्वीर जो है सार्वजनिक तौर पर मौजूद है, मगर उनके भाषण के इसी हिस्से को हटा दिया गया। Congress आज सवाल पूछ रही है। सुप्रिया श्रीनेत क्या कह रही हैं आपके स्क्रीन पर? अमृतकाल में अडानी की काली करतूतों और प्रधानमंत्री मोदी से याराना पर सवाल उठाने पर जांच नहीं, विपक्षी सांसद को नोटिस भेजा जाता है। इस वक्तव्य के अंश प्रतिबंधित हैं, मगर समझ नहीं आ रहा क्या गलत कहा गया है। कितनी संसदीय शालीनता से बोला, कौन सा छाती पीट पीट कर फर्जी डींगे हाकी। अब आपको समझना पड़ेगा कि सुप्रिया श्रीनेत यहां क्यों कह रही हैं कौन सी छाती पीट पीट कर फर्जी डींगे हाकी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी छाती पीट कर कहा था, एक अकेला सब पर भारी। सुनिए प्रधानमंत्री ने किस तरह से छाती पीटी थी।
देश देख रहा है, देश देख रहा है, एक अकेला कितनों को भारी पड़ रहा है, एक अकेला कितनों को भारी पड़ रहा है।
हकीकत यह है दोस्तों, वो एक अकेला जो है ना, वो एक गौतम अडानी है, जिसने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर पूरी भारतीय जनता पार्टी की रातों की नींदें हराम कर दी हैं। और दिक्कत यही है कि यही उनकी नाराजगी की वजह, यही वजह है कि निशिकांत दुबे जैसे सांसद राहुल गांधी को धमकी दे रहे हैं कि हम तुम्हारी Lok sabha की सदस्यता खारिज करवा देंगे। मगर जैसे मैंने कहा ना, साम दाम दंड भेद से ज्यादती एक खास हद तक की जा सकती है, उसके बाद इसकी भी एक सीमित उम्र होगी। आज नहीं तो कल जरूर सही। Abhisar शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।